Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं India vs Pakistan Asia cup match जो ही खेला जाएगा दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो बात करते हैं वेन्यू की। सो दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। अभी तक जो यहाँ पर छिहत्तर टी ट्वेंटी I matches हुए हैं उसमें से छत्तीस बार जो है बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम जीती है, उनतालीस बार जो है चेजिंग टीम जीती है और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर है वो एक सौ तिरालीस का रहा है, मतलब कि बहुत ज्यादा रन्स यहां पर नहीं बनते हैं। और अभी भी जो करंट जो मैच चल रहा है श्रीलंका का और यहां पर जो अफगानिस्तान का, उसमें भी स्टार्टिंग में बॉल जो है काफी स्विंग हो रहा है और रन जो है वो बनाने इतना ईजी नहीं है। और अगर आप स्कोरिंग पैटर्न भी देखो तो छिहत्तर में से बयालीस बार जो है डेढ़ सौ से कम का ही स्कोर बना है, लेकिन इंडिया पाकिस्तान दोनों के पास काफी अच्छी बैटिंग लाइनअप है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एक सौ साठ रन वाला मैच जो है आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन फिर भी अगर आप ऑलराउंडर्स पर ज्यादा फोकस करते हो तो मेरे हिसाब से ज्यादा बेटर ये मैच हो सकता है। बात करते हैं दोनों टीम्स की। सो इंडिया की तरफ से भी एक दो प्लेयर इंजर्ड हैं, पाकिस्तान की तरफ से भी हैं। सो इंडिया की तरफ से जसप्रीत बुमराह और हर्षल पटेल इंजर्ड हो गए थे, सो टीम में नहीं है, यानी कि एशिया कप के स्क्वाड में ही नहीं है। पाकिस्तान की तरफ से शाहीन अफरीदी जो है वो बाहर हो गए थे और अब रिसेंटली जो है मोहम्मद वसीम भी जो है वो इंजर्ड हो गए हैं, जिनके चलते अब हसन अली को स्क्वाड में ऐड किया गया है। सो इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा ओपन करेंगे के एल राहुल के साथ, विराट कोहली हैं, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा। अब यहां पर ऑप्शन आ जाता है कि दिनेश कार्तिक को खिलाना है या नहीं खिलाना है, और खिलाना है तो एक्स्ट्रा बॉलर की जगह खिलाना है या ऋषभ पंत की जगह खिलाना है। मेरे हिसाब से हार्दिक पांड्या को सिक्स्थ बॉलर की तरह लेकर चलेंगे। सो इंडिया जो है आवेश या फिर रविचंद्रन अश्विन के साथ जा सकती है। भुवनेश्वर कुमार है, युजवेंद्र चहल और अर्शदीप आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। पाकिस्तान की तरफ से रिजवान ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे बाबर आजम के साथ। फखर जमान है, हैदर अली, आसिफ अली, खुशदिल शाह, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, आ, नसीम शाह या फिर मोहम्मद हसनैन में से कोई एक खेल सकता है। शाहनवाज दहानी और हैरिस रऊफ जो है आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। सो अब एशिया कप स्टार्ट हुआ है और विजन इलेवन तीस लाख रुपए का लीडर बोर्ड लाया है, जिसमें फर्स्ट प्राइज पांच लाख, सेकंड प्राइज दो लाख और बहुत ही अच्छे प्राइज हैं। और इस मैच में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के मैच में पचास हजार का फ्री गिव अवे भी होने वाला है। सो अगर आपके पास विजन इलेवन ऐप नहीं है सो डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE REFER CODE है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, बोनस बेनिफिट्स मिल जाएंगे।
बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की। सो हेड टू हेड में इंडिया ने सात मैचेस जीते हैं और पाकिस्तान ने दो मैच जीते हैं। मोस्ट रन्स की बात करें सो विराट कोहली के हैं तीन सौ ग्यारह, मोहम्मद रिजवान के सेवेंटी नाइन, रोहित शर्मा के सेवेंटी और बाबर आजम के सिक्सटी एट। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो मोहम्मद रिजवान ने 79 की नाबाद पारी खेली हुई है, विराट कोहली ने 78 की नाबाद पारी और बाबर आजम ने 68 की। मोस्ट विकेट्स की बात करें सो जब आपस में खेलते हैं तो भुवनेश्वर कुमार ने टी ट्वेंटी I में पांच विकेट निकाले हुए हैं, हार्दिक ने चार और रविंद्र जडेजा ने चार विकेट निकाले हुए हैं। बात करते हैं इंडिया की तरफ से, तो रोहित शर्मा ओपन करेंगे केएल राहुल के साथ। अब देखो रोहित शर्मा जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में, स्पेशली अगर टीम इंडिया चेज कर रही है, क्योंकि अभी अगर आप रिसेंट मैचेस, अगर आप रिसेंट सीरीज देखो तो स्टार्टिंग के मैच में रोहित शर्मा ने मोस्ट ऑफ द टाइम जो है सीरीज का जो पहला मैच होता है उसमें अच्छा परफॉर्मेंस दी है। सो रोहित शर्मा एक अच्छी पिक बन जाती है। और अगर आप कुछ अलग जो है कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हैं स्मॉल लीग में, सो आप जो है रोहित शर्मा के साथ जा सकते हैं, एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं। और मेरे हिसाब से इस मैच में अच्छा करना चाहिए, स्पेशली अगर इंडिया चेस कर रही है, अदरवाइज वैसे भी इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। केएल राहुल जो है वो साथ में ओपन करेंगे, जिम्बाब्वे के टूर पे कम बैक किया है इंजरी के बाद और प्लेयर काफी अच्छे हैं। और अब क्योंकि अब ये जो अब पाकिस्तान की जो बॉलिंग लाइनअप है बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं नजर आ रही है क्योंकि अब शाहीन अफरीदी नहीं है, सो मेरे हिसाब से अच्छा करना चाहिए। और अगर चेज करते हैं सो रोहित शर्मा और केएल राहुल का कैप्टन वाइस कैप्टन का पेयर भी आप grand league even small league में कंसीडर कर सकते हैं। विराट कोहली हैं जो कम बैक कर रहे हैं और काफी इंपॉर्टेंट इनके लिए टूर्नामेंट है, विराट कोहली इंपॉर्टेंट रहेंगे और एक अच्छे पिक बन जाते हैं अगर टीम की पहले बैटिंग आती है उस केस में। सूर्य कुमार यादव है, सूर्य कुमार यादव लगातार परफॉर्मेंस दे रहे हैं, ठीक है, और लगातार रन्स कर रहे हैं। अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है उस केस में आप क्या कर सकते हो, विराट कोहली की जगह चाहो तो सूर्य कुमार को अपनी टीम में रख सकते हैं, या फिर आप किसी एक ओपनर की जगह भी जो है सूर्य कुमार यादव को रख सकते हैं, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते हुए। चेजिंग में मेरे हिसाब से टॉप थ्री के साथ आप जा सकते हैं। ऋषभ पंत हैं जो विकेट कीपिंग करेंगे, थर्ड डाउन तक खेलेंगे। अगेन चेजिंग करते हुए मैं उतना शायद अपनी टीम में ना रखूं, लेकिन बैटिंग फर्स्ट करते हुए रख सकता हूं। देखो यहां पर दुबई में ना स्टार्टिंग में बॉल स्विंग हो रहा है, तो अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है, ठीक है, उस केस में जो है स्टार्टिंग में ओपनर्स को ट्रबल थोड़ी बहुत हो सकती है, इस चीज का ध्यान रखना है। लेकिन चेजिंग के टाइम पे मुझे लगता है बॉल उतना स्विंग नहीं होएगा, तो उस चीज का ध्यान रखना है। ऋषभ पंत आपके लिए एक अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकते हैं अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है, क्योंकि ज्यादा लोग इनको ट्राई नहीं करेंगे और विकेट कीपिंग के तो पॉइंट्स देंगे ही, रन्स बहुत ज्यादा वैसे भी दुबई में नहीं बन रहे हैं, तो विकेट कीपर को कैच और स्टंपिंग के पॉइंट्स भी आप आ, मिल सकते हैं। हार्दिक पांड्या इंपॉर्टेंट रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाते हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन करेंगे।
और रिसेंट फॉर्म बहुत ही खतरनाक है। So Hardik Pandya captain vice captain की अच्छी चॉइस बन जाते हैं। रविंद्र जडेजा डिसेंट प्लेयर, हर तरीके से आपको पॉइंट्स दे देते हैं, बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग हर तरीके से पॉइंट्स देंगे। सो एक अच्छी पिक बन जाते हैं। पहला मैच है तो थोड़ा फ्रेश विकेट होगा स्पिनर्स के लिए, मे बी उतनी मदद स्टार्टिंग के मैचेस में ना हो जितनी बाद में होगी, बट स्टिल एक अच्छी चॉइस आपके लिए बन जाते हैं क्योंकि आपको हर तरीके से फैंटेसी पॉइंट्स देने की क्षमता रखते हैं। रविचंद्रन अश्विन, दिनेश कार्तिक या आवेश खान में से कोई खेल सकता है। दिनेश कार्तिक अगर खेलते हैं तो स्मॉल लीग में तो मैं बहुत रिस्क होएगा, सो उनको नहीं लेंगे, इवन दो प्लेयर बहुत अच्छे हैं बट बैटिंग काफी नीचे करते हैं, सो बैटिंग आने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। आवेश खान खेलते हैं सो एक ट्रंप कार्ड पिक बन सकती है। आवेश खान को कब लेना है? अगर टीम इंडिया की बाद में बॉलिंग आती है, क्योंकि सेकंड इनिंग्स में आवेश खान फिर भी बॉलिंग जो है ठीक करते हैं और आप उन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। रविचंद्रन अश्विन प्लेयर बहुत शानदार, बहुत अच्छे बॉलर हैं, लेकिन बहुत ज्यादा विकेट्स मिलते नहीं हैं, सो ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। भुवनेश्वर कुमार की बात करें, भुवनेश्वर कुमार इंपॉर्टेंट हो सकते हैं जिस हिसाब से अभी फैजल फारूकी की बॉल स्विंग हो रही है अफगानिस्तान और श्रीलंका के मैच में। अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आ गई ना तो भाई भुवनेश्वर कुमार तंग कर सकते हैं यहाँ पर पाकिस्तान के ओपनर्स को। अच्छा स्विंग हो रहा है, सो यहाँ पर अच्छा स्विंग स्टार्टिंग में मिल सकता है भुवनेश्वर कुमार को। ज्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे, एक अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए बन सकती है। युजवेंद्र चहल जो है इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि मोस्टली विकेट्स निकालते ही हैं और यहाँ पर दुबई में मुझे लगता है अच्छा ही करेंगे। अर्शदीप सिंह इंडिया की पहले बॉलिंग आती है सो डेथ में बॉलिंग करेंगे, डेथ में इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, सो एक आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल पिक और इवन ग्रैंड लीग में उस केस में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें, अर्शदीप सिंह और भुवनेश्वर कुमार इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें, रोहित शर्मा, केएल राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार, हार्दिक पांड्या, चहल और भुवनेश्वर कुमार टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं पाकिस्तान की, सो रिजवान ओपन करेंगे बाबर आजम के साथ। आ, देखो पाकिस्तान की टीम जो है ना, अभी जो करंट टीम है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग नजर नहीं आ रही। इंडिया की टीम मुझे लग रहा है ज्यादा स्ट्रांग लग रही है क्योंकि एक तो शाहीन अफरीदी नहीं है और इनका जो मिडिल ऑर्डर है ना बहुत स्ट्रांग नजर नहीं आ रहा है क्योंकि इन्होंने जो मेन प्लेयर्स थे, जो इनके सीनियर प्लेयर्स थे, उनको नहीं लिया है इस आ, इस टूर्नामेंट में अब। तो यहां पर जो इनका बैटिंग का दबदबा है ना वो यहां पर रिजवान और बाबर आजम के ऊपर ही है। बाद में प्लेयर्स ठीक हैं जो रन कर देते हैं लेकिन बहुत अच्छा जो है मिडिल ऑर्डर नहीं है। सो काफी कुछ डिपेंड करेगा कल के मैच में रिजवान और बाबर आजम के ऊपर। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की दोनों ही अच्छी चॉइस रहते हैं क्योंकि बैकबोन है दोनों टीम के लिए। बाबर आजम बहुत शानदार फॉर्म में और रिजवान आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से भी पॉइंट्स, बैटिंग बॉलिंग कह रहा हूं, विकेट कीपिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट्स दे देते हैं। लेकिन सामने एक चीज बस गौर करनी है, अगर पाकिस्तान की पहले बैटिंग आती है उस केस में स्टार्टिंग में बॉल स्विंग होगी, सो वहां पर विकेट गिर सकते हैं। अगर दो से चार ओवर जो है संभल के खेल गए फिर ये दोनों अच्छा कर सकते हैं, लेकिन दोनों ही टीम के लिए इंपॉर्टेंट हैं।
और मुझे लगता है रिजवान ठीक ठाक करेंगे। बाबर आजम पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि एवरेज ही परफॉर्मेंस देंगे, बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूं, इवन दो ये बड़ी बात है बोलना क्योंकि लगातार हर मैच में रन करते हैं, बट कल के मैच में मुझे हल्का सा डाउट है। फ़खर ज़मान प्लेयर अच्छे हैं आ, लेकिन हार्ड हिटर हैं और इंडिया के खिलाफ देखते हैं कैसा करते हैं। डिसेंट पिक है, ट्रम्प कार्ड पिक जरूर साबित हो सकती है क्योंकि लोग इनको लेकर नहीं आएंगे ज़्यादा लोग, और अच्छा कर सकते हैं। आ, अगर चेजिंग के टाइम पे मुझे लगता है ज़्यादा बेटर रहेंगे क्योंकि पहले अगर बैटिंग आती है शायद उतना इफेक्टिव ना हो, लेकिन चेजिंग के टाइम पे फ़खर ज़मान को अपनी टीम में रख सकते हो। हैदर अली काफी टैलेंटेड खिलाड़ी हैं जिनको आप ग्रैंड लीग में स्पेशली ट्राई कर सकते हो, और अगर आप फ़खर ज़मान की जगह हैदर अली को लेना चाहते हो तो वो भी चीज़ करी जा सकती है स्मॉल लीग में। आसिफ अली है जो फिनिशिंग का रोल करते हैं, लेकिन मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा क्योंकि प्लेयर अच्छे हैं, चौके छक्के लगा लेते हैं, लेकिन इनसे बेटर फिर हम जो है ऑलराउंडर्स की तरफ चले जाएंगे जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से हमें कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं। खुशदिल शाह एक जो है अच्छी पिक बन सकते हैं क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और इनकी बैटिंग भी ऐसी है जो ये टिक्कर भी खेल लेते हैं और छक्के भी लगा लेते हैं। ये एक जो है एक्साइटिंग पिक आपके लिए बन सकती है स्पेशली ग्रैंड लीग में। सो खुशदिल शाह को ग्रैंड लीग में एज अ नॉर्मल प्लेयर जरूर ट्राई कर लेना है। शादाब खान और नवाज जो है स्पिन ड्यूटी संभालेंगे दोनों, और दोनों ही अच्छी पिक बन जाते हैं स्पेशली क्योंकि दोनों जो है आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और मिडिल ऑर्डर पाकिस्तान का बहुत स्ट्रांग नजर नहीं आ रहा है। तो अगर बाबर आजम और रिजवान बड़ी पारी नहीं खेलते तो उस केस में शादाब खान और नवाज आपको बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और डिसेंट पिक आपके लिए बन जाते हैं। सो दोनों को आप स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हैं। हैरिस रॉफ टीम के मेन बॉलर बन जाते हैं क्योंकि शाहीन अफरीदी है नहीं अब, आ, तो यहां पर हैरिस रॉफ का रहता है डेथ में विकेट्स निकालते हैं। सो अगर पाकिस्तान की पहले बॉलिंग आती है फिर तो हैरिस रॉफ आपकी टीम में होने ही होने चाहिए, लेकिन अगर सेकंड बॉलिंग आई है, ठीक है, चेज कर रहे हैं, तो उस केस में जो है हैरिस रॉफ को आप चाहो तो रिस्क लेकर ड्रॉप किया जा सकता है। नसीम शाह और हसनैन जो है आप में इसको ये खेलता हुआ नजर आ सकता है। हसनैन मुझे लगता है खेलने चाहिए क्योंकि अच्छी स्विंग करा सकते हैं और जैसा विकेट है उनको अच्छा जो है परचेज मिल सकती है और वो ट्रबल कर सकते हैं स्टार्टिंग में अगर पहले बॉलिंग आती है। शाहनवाज दहानी है जो डेथ में बॉलिंग करते हैं और डेथ में विकेट्स निकाल सकते हैं, सो अगर इनको ट्राई करना है तब करना है, अगर पाकिस्तान की पहले बॉलिंग आती है सेकंड इनिंग्स में उतना नहीं। डेथ बॉलिंग की बात करें सो यहां पर हैरिस रॉफ और दहानी। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें बाबर आजम, रिजवान, फखर जमान, शादाब खान, मोहम्मद नवाज और हैरिस रॉफ जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे। Small league captain vice captain की बात करें बाबर आजम, हार्दिक पांड्या, रिजवान, ये ही मुझे लगता है काफी लोग इन्हीं में जाएंगे। कुछ अलग करना है सो इंडिया का टॉप ऑर्डर यानी कि केएल राहुल और रोहित शर्मा के साथ भी जा सकते हैं। Grand league captain vice captain Virat Kohli हमेशा ग्रैंड लीग के लिए एक बहुत अच्छी चॉइस बन जाते हैं कैप्टन की, कम बैक कर रहे हैं सो देखते हैं कल कैसा जाता है। यहाँ पर अर्शदीप सिंह है, केएल राहुल और शादाब खान, इनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स।
सो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास तीन ऑप्शन है, रिजवान है, पंत है, दिनेश कार्तिक हैं। दिनेश कार्तिक अगर खेलते भी हैं तो मैं ग्रैंड लीग में सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग में उतना नहीं। आ, रिजवान जो है एक अच्छी पिक है, सो इंपॉर्टेंट रहेंगे। ऋषभ पंत एक अच्छी पिक बन सकते हैं, एक अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक, स्पेशली अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है उस केस में चेजिंग में उतना इफेक्टिव शायद ना हो, लेकिन अगर पहले बैटिंग आती है सो पंत को जरूर ट्राई कर सकते हैं। अभी के लिए बैटिंग सेक्शन में चलते हैं। सो बैटिंग सेक्शन में मैंने यहाँ पर के राहुल, बाबर आजम और रोहित शर्मा तीनों को अपनी टीम में रखा है। अब जो ऑप्शन आ जाते हैं वो है सूर्य कुमार यादव, फखर जमान, विराट कोहली। यहाँ पर जो है आसिफ अली, खुशदिल शाह और हैदर अली को आप ग्रैंड लीग में अगर आप मल्टीपल टीम्स बना रहे हैं सो एक एक करके पिक कर सकते हैं। यहाँ पर देखो अब है बात कर लेते हैं विराट कोहली ज्यादा बेटर रहेंगे या फिर सूर्य कुमार यादव। अब देखो फॉर्म के चलते देखा जाए तो सूर्य कुमार यादव जो है वो बेटर है, बहुत तगड़ी फॉर्म में है। तो अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो सूर्य कुमार यादव एक अच्छी पिक बन जाते हैं। अगर अब चेस कर रहे हैं, देखो चेजिंग में ये रहता है कि सेकंड डाउन बैटिंग आए आए ना आए, ये एक पंगा रह जाता है। और विराट कोहली फॉर्म में भले ही ना हो लेकिन अब ब्रेक के बाद आ रहे हैं और काफी इंटरव्यूज भी अभी इन्होंने जो दिए हैं उसमें लग रहा है कि अच्छा करना चाहिए, लेकिन काफी टाइम से फॉर्म में नहीं है। सो ये चीज का है। सो अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो उसके इसमें जो है सूर्य कुमार यादव चेजिंग के टाइम पे चेजिंग मास्टर जो है विराट कोहली के साथ जाएंगे। यहां पर फखर जमान को भी ले सकते हैं। अभी के लिए ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। सो ऑलराउंडर सेक्शन में शादाब खान को मैंने लिया है, हार्दिक पांड्या को अपनी टीम में रखा है, रविंद्र जडेजा एक अच्छी पिक है जिनको आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर अभी के लिए मोहम्मद नवाज को अपनी टीम में रखा है। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर अर्शदीप को मैंने अपनी टीम में रखा है, चहल को अपनी टीम में रखा है, हैरिस रॉफ को अपनी टीम में रखा है। अब हमारे पास एक पिक बच जाती है, इसमें जो ऑप्शंस हैं वो है भुवनेश्वर कुमार। सो अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आती है तो उस केस में जो है भुवनेश्वर कुमार को हम अपनी टीम में रखेंगे, फिर या तो पाकिस्तान का एक प्लेयर ड्रॉप कर देंगे या फिर सूर्य कुमार की जगह हम इनको ले लेंगे। नसीम शाह है जो खेलते हैं, सो एक डिसेंट पिक बन सकती है, ट्राई कर सकते हो, लेकिन यहां पर हसनैन जो है वो सरप्राइज कर सकते हैं। हसनैन अगर खेलते हैं और पाकिस्तान की पहले बॉलिंग आती है तो आप उनको अपनी टीम में जरूर रख सकते हो। रविचंद्रन अश्विन है जो एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हमेशा रहते हैं क्योंकि एक्सपीरियंस काफी है, सो उनको ट्राई किया जा सकता है। हसन अली को अभी स्क्वाड में ऐड किया है तो I doubt कि उन्हें खिलाना चाहिए, लेकिन प्लेयर क्योंकि काफी सीनियर है तो टीम चाहे तो खिला सकती है, और लेकिन बुरी पिक नहीं है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। अभी के लिए मैंने क्या किया है, अभी के लिए यहां पर मैंने सूर्य कुमार यादव को अपनी टीम में रखा है। इसमें जो फाइनल प्लेयर है वो टॉस के ऊपर डिपेंड करेगा कि भुवनेश्वर कुमार को अपनी टीम में रखना है या विराट कोहली या फिर रविंद्र जडेजा, सूर्य कुमार। सो ये जो फाइनल कॉल है ये टॉस के ऊपर डिसाइड करेंगे। सो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाना, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं। कैप्टन जो है मैंने हार्दिक पांड्या किया है, वाइस कैप्टन मैंने के एल राहुल को किया है। यहां पर रिजवान बाबर आजम भी काफी अच्छी ऑप्शन है और कुछ अलग करना है, चेज कर रही है इंडिया, सो रोहित शर्मा भी एक अच्छी ऑप्शन बन जाते हैं। सो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स क्रिएट करी हैं। टीम नंबर वन, अगर इंडिया चेज कर रही है, ठीक है, चेज कर रही है, सो यहां पर इंडिया के पांचों बॉलर हमने लिए हैं और यहां पर चार बैट्समैन जो है, चारों के चारों जो है पाकिस्तान के बैट्समैन लिए हैं, बॉलर नहीं लिया है। और क्योंकि हम रोहित शर्मा और के एल राहुल को कैप्टन वाइस कैप्टन करके चल रहे हैं, लेकिन ये टीम तब लगानी है अगर इंडिया चेज कर रही है ग्रैंड लीग में, मेगा ग्रैंड लीग में। टीम टू की बात करते हैं। टीम टू है जो हमने थोड़ी मिक्स बनाई है, जिसमें हल्का सा फेवर पाकिस्तान को किया है। सो रिजवान को हमने कैप्टन किया हुआ है इस टीम में। इस टीम में हमने के एल राहुल को ड्रॉप करके विराट कोहली को लिया हुआ है और यहां पर हमने वाइस कैप्टन ऋषभ पंत को किया है। मतलब कि पाकिस्तान की स्टार्टिंग में अच्छा स्टार्ट मिल गया, सबने रन बना दिए। इंडिया की तरफ से विकेट्स गिरे, लेकिन पंत ने जो है आके अच्छी खासी पिटाई करी, ये हम ये मान के चल रहे हैं। और क्योंकि इंडिया के स्टार्टिंग में हमने प्लेयर के एल राहुल को ड्रॉप किया तो हस, हसनैन को अपनी टीम में रखा हुआ है। सो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कौन जीतने वाला है, इंडिया या पाकिस्तान। मुझे लगता है इंडिया स्ट्रांग नजर आ रही है और कल का मैच कंफर्टेबली जीतनी चाहिए। आपको क्या लगता है और कमेंट करके जरूर बताइए। साथ के साथ यही बताना कि बेस्ट कैप्टन की चॉइस आपके हिसाब से कौन होने वाली है। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.